लीवर हमारे शरीर के प्रमुख आंतरिक अंगों में से एक है। दरअसल में देखा जाए तो ये एक ग्रंथि है जिसे आप शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कह सकते हैं। हालांकि इसकी गिनती सबसे बड़े अंगों में भी की जा सकती है। लीवर पित्त का निर्माण करता है जो फैट को टूटने में मदद करता है। ये ब्लड को फिल्टर करने में भी सहायता करता है। लीवर में सामान्य रूप से कुछ फैट ज़रूर होता है, लेकिन कभी-कभी लीवर की कोशिकाओं में फैट की मात्रा बढ़ने लगती है। ये गंभीर बीमारी हो सकती है जिसे सामान्य तौर पर फैटी लीवर के नाम से जाना जाता है। फैटी लीवर डिसऑर्डर मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, अल्कोहल फैटी लीवर और non alcohol fatty liver. Fatty liver के मुख्य कारणों में खराब आहार के साथ-साथ रोज़ाना और सीमित मात्रा में ज़्यादा शराब पीना या मोटापा आदि शामिल है। ये बीमारी जेनेटिक भी हो सकती है। विशेष रूप से फैटी लीवर की शुरुआत के दौरान इसके लक्षणों को अनुभव नहीं किया जा सकता, लेकिन जब ये बीमारी गंभीर होने लगती है तब इसके लक्षण धीरे-धीरे उभरने लगते हैं। इनको आप अनुभव कर सकते हैं। इनमें कुछ लोगों के लक्षण एकदम साफ दिखाई देने लगते हैं, वहीं कुछ लोगों में ये लक्षण केवल सांकेतिक रूप से दिखाई देते हैं। आइए आज के वीडियो के माध्यम से हम फैटी लीवर के उपचार के बारे में जानते हैं। फैटी लीवर में मुख्यतः तीन अवस्थाएं बताई गई हैं। फैटी लीवर की पहली अवस्था में अनावश्यक थकान, वजन घटना और पाचन संबंधी गड़बड़ियां आमतौर पर देखने को मिलती हैं। इस बीमारी की दूसरी अवस्था में चक्कर आना और उल्टियां आना, भोजन में अरुचि और बुखार जैसे लक्षण आमतौर पर देखने को मिल जाते हैं। तीसरी और अंतिम अवस्था में उल्टियों के साथ खून आना, बेहोशी और मामूली सी चोट लगने पर ब्लीडिंग का न रुकना जैसे लक्षण देखने को मिल जाते हैं। इन पर दवाओं का कोई असर नहीं होता और ट्रांसप्लांट ही इसका एकमात्र उपचार बताया जाता है। फैटी लीवर का घरेलू उपचार कैसे करें? इसके लिए आपको कागजी नींबू जो कि अच्छा पका हुआ हो उसके दो टुकड़े कर लें। इसके बाद उसमें बीज को निकालकर आधे नींबू को बिना काटे चार भाग में बांट लें। ध्यान रहे कि टुकड़े अलग-अलग ना होने पाएं। अब इसके एक भाग में काली मिर्च का बारीक पिसा हुआ चूर्ण, दूसरे में काला नमक या सेंधा नमक जो भी उपलब्ध हो, तीसरे में सौंठ का चूर्ण और चौथे में मिश्री का चूर्ण या शक्कर भरकर रात को प्लेट में ढककर रख दें। सुबह में भोजन करने से पहले इस नींबू की कटे हुए हिस्से को धीमी आंच पर या तवे पर गर्म करके चूस लें। दूसरे उपाय की बात करें तो प्याज आमतौर पर कई रोगों में आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल हम फैटी लीवर के उपचार में भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस इतना करना है कि दिन में दो बार प्याज खाते रहना है। ऐसा करने से आपको काफ़ी लाभ महसूस होगा। छाछ को हम लोग वैसे भी पेट के छोटी-मोटी बीमारियों में इस्तेमाल कराते रहते हैं।
लीवर के लिए ये बेहद फ़ायदेमंद है। फैटी लीवर में छाछ, जिसमें हींग का बघार देकर जीरा, काली मिर्च और नमक मिला हुआ हो, दोपहर के भोजन के बाद सेवन करने से काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। आंवलों का रस 25 ग्राम या सूखे आंवलों का चूर्ण 4 ग्राम पानी के साथ दिन में तीन बार सेवन करने से 15 से 20 दिन में लीवर के सारे दोष दूर हो जाते हैं। यही नहीं, आंवले का सेवन आपको कई अन्य अतिरिक्त लाभ भी प्रदान करता है। ये विटामिन सी से भरपूर होता है, तो इसलिए विटामिन सी से मिलने वाले सारे लाभ आपको मिलने वाले हैं। नींबू का खट्टा स्वाद पेट की कई समस्याओं का प्रभावी निदान प्रस्तुत करता है। इसके लिए आपको 100 ग्राम पानी में आधा नींबू निचोड़ना है, उसमें नमक डालना है और जब आप इसको दिन में तीन बार पिएंगे तो इसको तीन बार पीने से आपके लीवर संबंधी समस्याएं या खराबी ठीक होने लग जाएगी। अब बात करते हैं अपने आखिरी उपचार की, जामुन। जामुन का कसैला स्वाद भी कई औषधियों के रूप में काम में लिया जाता है। जिस मौसम में जामुन मिलते हैं उस मौसम में 200 से 300 ग्राम बढ़िया और पके हुए जामुन प्रतिदिन खाली पेट खाने से जिगर यानी कि लीवर की खराबी दूर हो जाती है। फैटी लीवर में भी इसका इस्तेमाल काफ़ी लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो दोस्तों, ये छोटे से वीडियो में आपने जाना लीवर यानी कि फैटी लीवर के पाँच से छः उपचार। आशा करता हूँ ये जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।